कि भाई इसमें क्या क्या अपडेट्स आ रखे हैं। It's just he customer को ना जो डीलर्स होते हैं वो पागल बना रहे हैं। जो क्वालिटी है फिट एंड फिनिश है। कमेंट्स ऐसे आ रहे थे कि भाई तू पागल बना रहा है। Hello everyone welcome back to another video I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी जिंदगी में। आज आपके सामने खड़ी है भाई ऑल न्यू 2024 skoda kushaq का मिड वेरिएंट जो कि है ambition. इससे पहले ना मैंने आपको इसका बेस वेरिएंट दिखा रखा है जिसमें 2024 में अपडेट्स आए थे, और उसके सिवा मैंने आपको टॉप वेरिएंट भी दिखा रखा है जिसमें अगेन अपडेट्स आए थे। बट जो मिड वेरिएंट है ये मैंने इससे पहले आपको नहीं दिखाया था कि भाई इसमें क्या क्या अपडेट्स आ रखे हैं। और कहीं ना कहीं भाई ये वेरिएंट ना वैल्यू फॉर मनी तो रहता ही है, बट स्टार्टिंग में मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप 1.0 ले रहे हैं ना kushaq का, मेरे अकॉर्डिंग तो अब जो इसका बेस वेरिएंट आ रहा है वो बहुत ही वैल्यू फॉर मनी है। आई बटन पे ना वीडियो आ रही होगी, एक बार आप वो देखना। और उसमें ना कमेंट्स ऐसे आ रहे थे कि भाई तू पागल बना रहा है, ये बेस वेरिएंट नहीं है। भाई मैं क्यों पागल बनाऊंगा, मुझे पागल बना के क्या मिलेगा। It's just he customer को ना जो डीलर्स होते हैं, शोरूम वाले होते हैं, वो पागल बना रहे हैं। अब वो आपको ओल्ड स्टॉक चिपका रहे हैं, मैंने आपको न्यू स्टॉक की वीडियो दिखाई है जो अपडेटेड आया है, तो इसमें भाई मैं कैसे पागल बना सकता हूँ। थोड़ा सा आप भी अपना माइंड लगाओ कि भाई जो शोरूम वाले कैसे आपके साथ खेलते हैं कि पुराना स्टॉक निकल जाए। और ठीक है वो डिस्काउंट भी दे रहे हैं तो आप पुराना स्टॉक ले लो, बट बेस वेरिएंट में ऑटोमेटिक एसी, वैसे आप आई बटन पे ना उसकी वीडियो देख लेना। फिलहाल हम ambition की ही बात करेंगे जो कि है इसका मिड वेरिएंट। और हमारे इधर मतलब कि हरियाणा में ना ये कार आपको पड़ जाती है मोटी मोटी ऑन रोड 16 लाख तक की। बाकी जो डिस्काउंट्स वगैरह मिलते हैं वो अलग बातचीत आ जाती है। सो 16 लाख में आपको ऑन रोड क्या क्या मिलता है क्या क्या नहीं। सबसे पहले इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें ना, क्योंकि मेन चीज तो भाई जर्मन कार्स का इंजन ही होता है। ये देख लो भाई, 1000 सीसी का ना इसमें आपको इंजन मिल जाता है जो कि आपको प्रोवाइड करता है अराउंड 115 bhp with 178 Nm of torque. और बोनेट भाई अच्छा खासा हैवी भी है एंड 3 सिलेंडर इंजन है ये। बस ये कोई कोई लोगों को ना एक मेजर ड्रॉबैक लग जाता है, वरना इसके अलावा भाई कोई ड्रॉबैक नहीं है। बट हाँ, जो इस इंजन की परफॉर्मेंस है वो बहुत ही बढ़िया है। बाकी कार की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें, 188 mm की ना ग्राउंड क्लियरेंस है। बताओ जो स्लाविया है उसकी अराउंड 177 178 है और इसकी 10 mm अप्रोक्स ज्यादा हो चुकी है, क्योंकि ये है तो भाई सो कॉल्ड एसयूवी ही क्रेटा वाले सेगमेंट में आती है। बाकी तो इधर आपको स्कोडा का लोगो मिल जाता है। ऐसी कुछ है इसकी ग्रिल, जो इसमें मुझे सबसे बढ़िया चीज लगती है ना, बेस वेरिएंट भी ना बिल्कुल ही Top Model वाली फील देता है और मिड वेरिएंट तो चलो देता ही है। क्रोम ट्रीटमेंट आपको अच्छा खासा ग्रिल पे मिल जाता है, ग्लोस ब्लैक की ग्रिल मिलेगी। एंड हेडलाइट यूनिट की बात करें ना, ये आपको डीआरएल्स मिल जाती है। बाकी सिंगल प्रोजेक्टर मिलता है, यही लो बीम यही हाई बीम का काम करेगा, एलईडी है। इंडिकेटर इसमें आपको हेलोजन मिलते हैं, फॉग लाइट आपको हेलोजन ही मिलती है, एलईडी हो जानी चाहिए थी बट ठीक है, हेलोजन ज़्यादा प्रैक्टिकल रहती है। बाकी कोई कर्टन्स मतलब कि एयर कर्टन्स वगैरह नहीं है। स्किड प्लेट आपको ग्रे कलर की मिल जाती है। एंड अब हम आ जाते हैं भाई साइड में। सबसे पहले टायर साइज की बात करें, इसमें आपको मिल जाते हैं 16 इंचेस के tyres, 205/60 R16 tyre size है। एंड ऐसे कुछ है अलॉय व्हील्स। जी हाँ, मिड वेरिएंट में आपको अलॉय व्हील्स मिल रहे हैं, कोई डायमंड कट नहीं है बट ठीक है, जो है बढ़िया है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है एंड रियर में आपको कोई भी डिस्क ब्रेक नहीं मिलती है। बाकी स्कोडा की बैजिंग आपको इधर फेंडर में मिल जाती है। इनके बेस वेरिएंट्स में भी ना वैसे फेंडर में इंडिकेटर नहीं आता, इधर ही आता है। ये तो फिर भी मिड वेरिएंट है, इधर आपको इंडिकेटर मिल जाता है। और एक चीज यार जिसकी ना ऐसा कोई ज्यादा बात नहीं करता है, जो इनकी पेंट क्वालिटी है, भाई साहब इस प्राइस रेंज में ना रेड कलर अगर क्रेटा का आता है, मतलब एक बार ना हुंडई वगैरह मारुति वगैरह होगी उनका रेड कलर देखना और इनका रेड कलर देखना, और मेन तो भाई जो पेंट क्वालिटी है बहुत ही ज्यादा टॉप नॉच यार, तभी तो जर्मन्स आर जर्मन्स। एंड इसी के साथ साथ साइड प्रोफाइल पे आप देख सकते हैं कोई क्रोम ट्रीटमेंट आपको नहीं मिलता है, बॉडी कलर ही डोर हैंडल्स मिलते हैं, कोई रिक्वेस्ट सेंसर नहीं है क्योंकि इसमें वही पुश स्टार्ट बटन नहीं है भाई, चाबी आपको घुसानी पड़ेगी। ऊपर आपको रूफ रेल्स मिल जाती है, कोई सनरूफ नहीं है, बट हाँ जो शार्क फिन एंटीना है वो आपको ब्लैकआउट मिल जाता है। बाकी इधर से आप इसमें डालेंगे पेट्रोल, 50 लीटर्स की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है, कोई डीजल वगैरह नहीं है भाई, no TDI only TSI। And rear look की बात करें, ऐसी कुछ है भाई इसकी रियर लुक। रेड में ना अगेन मैं ये बोलूंगा कि रोड प्रेजेंस ना इसकी बढ़िया लग रही है। बीच में ना रेड कलर आया था मोंटी कार्लो में, ब्लैकआउट हो गए थे, जैसे स्कोडा की बैजिंग है, कुशाक की बैजिंग है, वो भाई और ज्यादा जबरदस्त लग रहा था। बट नेवरदलेस जो ये है ये भी ठीक है। Rear defogger, rear wiper, spoiler आपको ऐसा कुछ मिल जाता है। एंड इधर आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है। बाकी कुशाक की बैजिंग इधर मिल जाएगी जैसे मैंने आपको बताया। एंड टेल लाइट यूनिट की बात करें, हेलोजन ही आपको इंडिकेटर मिलेगा, हेलोजन ही रिवर्स लाइट मिलती है। एंड ऐसी कुछ है भाई इसकी टेल लाइट। नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, एक दो तीन, इसमें आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं एंड रिवर्स कैमरा भी मिल जाता है जिसकी क्वालिटी बहुत ही ज्यादा बेकार है। बाकी तो एक बार ना मैं टेल गेट ओपन कर देता हूँ। ऐसी कुछ है इसकी बूट स्पेस, अराउंड 385 लीटर्स की ना इसमें आपको बूट स्पेस मिल जाती है, जो अच्छी बात है भाई। बूट लाइट आपको मिल जाती है, हुक मिल जाता है, 3 किलो तक का वजन इधर टांग सकते हैं, इधर टांग सकते हैं। बाकी तो नीचे आपको मिल जाता है स्पेयर व्हील, येलो जी। ये कितने का है? ये है भाई आर फिफ्टीन। मेरे ख्याल से बेस वेरिएंट में तो 16 इंच की टायर आते हैं, बट ठीक है जो स्पेयर व्हील है वो है one ninety five sixty five R fifteen. और ये देख रहे हो इधर भी लाल लाल सा कलर आ रखा है, बट ठीक है इसे हम नीचे कर देते हैं। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट का आपको ऑप्शन मिल जाता है। एंड ये है इसकी पार्शियल ट्रे, जो कि बढ़िया बात है। एंड इससे हम ऐसे ही बंद कर सकते हैं। बाकी तो ये देखो ये जुगाड़ दे रखा है, ये टाइगून में भी दे रखा है, मतलब यार ये अजीब सा ही लगता है, क्यों देते हैं ऐसे बंद करें ये, पता नहीं इसका अलग ही वे होता होगा, मैं तो सिंपली बंद कर देता हूँ। ये लो जी बंद हो चुकी है। बाकी सेफ्टी फीचर्स वगैरह की बात करें, 5 स्टार रेटेड कार है। टॉप वेरिएंट में तो 6 एयरबैग मिल जाते हैं, बट लोअर वेरिएंट्स में मतलब कि 6 एयरबैग्स ना एज स्टैंडर्ड नहीं है, इसमें आपको 2 एयरबैग ही मिलते हैं। पिलर पे ना कोई एयरबैग की बैजिंग वगैरह नहीं है। बाकी और डोर ट्रिम की बात करें, ऐसा कुछ है door trim, again dual tone ना इसमें आपको इंटीरियर्स मिल जाते हैं, बढ़िया लग रहा है। डोर ट्रिम क्रोम ट्रीटमेंट आपको मिल जाता है, ओआरवीएम आप फोल्ड कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं, पावर विंडोज के कंट्रोल, बोतल होल्डर, कुछ स्पेस। एंड सीट एडजस्टमेंट की बात करें, हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, रिक्लाइन कर सकते हैं, स्लाइड कर सकते हैं। एंड कार के हम चलते हैं अंदर, एक बार हेडलाइट वगैरह को ना मैं बंद कर देता हूँ, तब ये टू टू भी बंद करेगी। बाकी एक बार कार को मैं स्टार्ट करूँ, ये लो जी ऐसी कुछ है इसकी इंजन रिफाइनमेंट, बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बातचीत नहीं है, थ्री सिलेंडर इंजन है। जब रेफ करोगे ना तब आपको दिक्कत वाली बातचीत भाई इसमें लग सकती है। इसके अलावा भाई इंजन इसका रिफाइंड ही रहता है। बाकी हाँ, स्टीयरिंग व्हील की बात करें, लेदराइज स्टीयरिंग व्हील इसमें आपको मिल जाता है। इंफोटेनमेंट के कंट्रोल इधर, इधर से आप अपनी एमआईडी वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं, इधर से आप अपनी हेडलाइट वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं। बीम आप इधर से एडजस्ट करेंगे, वाइपर कंट्रोल, ये है इंडिकेटर का कंट्रोल एंड क्रूज कंट्रोल ना आपको इधर मिलता है, जो कि बढ़िया बात है। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें, इसमें आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर नहीं मिलता है, बट हाँ बीच में एमआईडी मिल जाती है, जैसे मैंने आपको बताया, वो आप इधर से कंट्रोल कर सकते हैं। Just like base variant, basic basic सी ना इन्फॉर्मेशन आपको बता देती है। व्हीकल स्टेटस हो गया, टेलीफोन हो गया, ऑडियो हो गया। हाँ मतलब कि बेस वेरिएंट में ऐसी नहीं आती, उससे थोड़ी सी अच्छी है, बट जो अपर वेरिएंट है, बिल्कुल ही टॉप वेरिएंट, उसमें तो भाई डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, वो और बढ़िया लगता है। बाकी तो यस, अब सेंटर कंसोल की बात करें, ऑटोमेटिक एसी भाई बेस वेरिएंट है तो इसमें भी होगा। इधर से आप वही हजार्ड लाइट कर सकते हैं on, lock unlock, auto on off का बटन मिल जाता है। एंड ऐसे कुछ है भाई इसके एसी वेंट्स, क्रोम ट्रीटमेंट आपको मिलता है। मतलब कि टाइगून वगैरह से ना इंटीरियर इसका ज्यादा बढ़िया लगता है। बाकी स्क्रीन की बात करें, टॉप वेरिएंट में तो इन्होंने कर दिया भाई दस इंच से बड़ी स्क्रीन, बट इसमें वही छोटी वाली स्क्रीन ही आती है, बट ठीक है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले इसमें आपको वायरलेस मिल जाता है, जो कि बढ़िया बात है। बट स्टिल यार जो इसके है ना कंट्रोल्स वगैरह, वो ये किसी किसी को ये पसंद है, मुझे तो पर्सनली जो Top Model वाली है ना वो ज़्यादा पसंद आती है। थोड़ा सा ना इसका यूआई वगैरह ना थोड़ा ओल्ड स्कूल सा ही लगता है मुझे, बट एनीवे ये सब चीज़ें भाई छोड़ते हैं। मीडिया वगैरह नो सोर्स अवेलेबल है, इधर से आप कनेक्ट करेंगे ना तो चल जाएगा। बट हाँ ग्लव बॉक्स की बात करें, ऐसा कुछ है glove box, cool glove box इसमें आपको मिल जाता है। एंड हार्ड प्लास्टिक ही है भाई सारा, बट जो ट्रीटमेंट है ना, और खासकर स्कोडा की बैजिंग, मतलब कि बढ़िया लगता है इसका इंटीरियर, कोई दिक्कत वाली बातचीत ना आती नहीं है। दो सी टाइप सॉकेट आपको इधर मिल जाते हैं, इधर स्पेस मिल जाएगी, बारह वोल्ट का सॉकेट आपको इधर मिल जाएगा, इधर से आप ओपन कर सकते हैं। सिक्स स्पीड मैनुअल है, सिक्स स्पीड टॉर्क कन्वर्टर में भी भाई ये अवेलेबल है, बट कैमरा क्वालिटी मैं आपको दिखाता हूँ। ओहो पहला गियर लग गया, ये लो देखो क्या कैमरा क्वालिटी है यार, बॉर्डर पे वैसे लाल लाल दिख रहे हैं, ये नहीं मुझे समझ आता है। कैमरा क्वालिटी तो इन्हें इंप्रूव करनी ही चाहिए। बाकी हाँ इधर स्पेस मिल जाएगी, दो कप होल्डर मिल जाते हैं, manual hand brake, centre armrest मिल जाती है, ऐसा कुछ है स्पेस, बट ये है नॉन एडजस्टेबल। एंड इसी के साथ साथ कैबिन लाइट की बात करें, ये आपको एलईडी ही मिलती है, सनग्लास होल्डर आपको मिल जाएगा, बाकी कोई सनरूफ इसमें नहीं है। एंड टिकट होल्डर इधर नहीं है, मिरर है, एंड इधर आपको टिकट होल्डर मिल जाता है। बट एक चीज ये नोट कर रहे हो, इधर भी आप टिकट अपनी रख सकते हैं। वो ये स्कोडा की टैगलाइन है ना, सिंपली क्लेवर, मेरे ख्याल से इनकी है, वही वाला हिसाब किताब भाई रहता ही है। बाकी तो सीट्स की बात करें ना, फैब्रिक सीट्स इसमें आपको मिलती है, ये देख सकते हैं, ऐसा कुछ है भाई इसमें ट्रीटमेंट। अपर वेरिएंट्स में आपको लेदर सीट्स मिल जाती हैं, बट ठीक है भाई आगे से कार कुछ ऐसी है। अब हम चलते हैं रियर में, ऐसा कुछ है rear door trim and car के हम अंदर चले ना, स्पेस यार बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बातचीत नहीं लगती है, लेग रूम बढ़िया है, थाई सपोर्ट भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है। इधर आपको मिल जाते हैं एसी वेंट्स, दो सी टाइप सॉकेट इधर मिल जाएंगे। एंड जो सबसे बढ़िया बात है जो क्रेटा में मिसिंग रहता है, थ्री एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलते हैं, जो कि बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है भाई, कंफर्ट अच्छा आ जाता है। एंड सेंटर आर्मरेस्ट आपको मिल जाती है विद टू कप होल्डर, और जो हम्प है ना वो भी बहुत कम है, तो मैं वही कह रहा हूँ कि तीन बंदे ना बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बातचीत भाई आती ही नहीं है। बाकी तो कार के हम बाहर चलते हैं एंड वीडियो को कंक्लूड करें ना, नो डाउट कार बढ़िया है, बट अगेन मैं यही कहूंगा, एंड यस ये मेरे पर्सनल ओपिनियन है, अगर आपको 1.0 इंजन ही चाहिए ना तो यार जो इसका बेस वेरिएंट है ना वो कहीं ना कहीं मुझे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी तो लगता ही है as compare to मिड वेरिएंट, नहीं तो टॉप तो भाई टॉप ही होता है, जैसे मैंने पहले भी बहुत बार आपको बता रखे है। पर्सनली मुझे तो ना ऐसा लगता है इनको जो अपर वेरिएंट्स हैं उसमें 360 कैमरा दे देना चाहिए ताकि वो इस सेगमेंट में कॉम्पिटिशन अच्छा दे सकें, एडास दे देना चाहिए लेवल टू। एंड इसी के साथ साथ नो डाउट भाई फाइव स्टार रेटेड कार तो है, but six airbags as standard हो जाए तो और मौज आ जाएगी। बाकी तो आप लोग बताओ भाई आपको कुशाक कैसी लगती है कैसी नहीं। जो इसके सेगमेंट में अदर कार्स आती है ना उसके मुताबिक जो इसकी रोड प्रेजेंस है, मतलब कि ना वेन्यू वाले सेगमेंट की लगती है, छोटी छोटी सी लगती है, जो मुझे मेजर प्रॉब्लम लगती है ना इस कार में। वरना इसके अलावा भाई जो क्वालिटी है, फिट एंड फिनिश है, वो तो आपको पता ही है भाई जर्मन की बढ़िया ही रहती है। बाकी तो अगर आपको video पसंद आई है, वीडियो को ना यहाँ से लाइक कर देना, चैनल को यहाँ से SUBSCRIBE कर देना अगर आपको भी चाहिए all new Skoda Kushaq red colour में। बाकी तो मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट video में, till then bye bye, take care.